स्वागत है दोस्तों आपका GDS to MTS class number 34 में, ठीक है। और अभी हम जो डेफिनेशंस थी पोस्टल मैनुअल वॉल्यूम 5 की वो पढ़ रहे थे, और पिछली क्लास तक हमने 21 डेफिनेशन, 21 नंबर डेफिनेशन तक इसको पढ़ लिया था, जिसका था भी set of a mail office. और जो आज हम पढ़ना स्टार्ट करेंगे डेफिनेशन नंबर 22 जो है ट्रिप, ठीक है। इसको पहले समझ लेते हैं। पहले हम ये समझ लेते हैं कि इसमें हमने करना, करना, पढ़ना क्या है। एक तो पढ़ना है कि ट्रिप क्या होती है, दूसरा पढ़ना है कि आउट ट्रिप क्या होती है, तीसरा पढ़ना है इन ट्रिप क्या होती है, ठीक है। चौथा पढ़ेंगे कि बीट क्या होता है। ओके, चलो अभी जैसे एक ट्रेन का डिब्बा है जो कि आरएमएस के हेडक्वार्टर है, मान लीजिए जो, जो दिल्ली है ये हेडक्वार्टर है, जहाँ से जो, जो ट्रेन का एक डिब्बा है वो इधर को जाता है अम्बाला तक और इधर साइड जाता है नागपुर तक, ठीक है। तो ये नागपुर से लेकर अम्बाला तक इस सेक्शन, सेक्शन मीन्स उस ट्रेन के डब्बा जो कि एक जगह से दूसरी जगह में जाता है, इसको हम बोलते हैं बीट ऑफ अ सेक्शन। जैसे पोस्टमैन की बीट होती है, यहाँ पर ये इस सेक्शन की बीट है, बीट ऑफ सेक्शन, ठीक है। अभी उसके बाद बात करेंगे, जैसे ये दिल्ली अगर हेडक्वार्टर है, ठीक है, अगर यही सेक्शन डेफिनेशन पर ले जाते हैं, अभी हम समझते हैं। A journey performed by set of a section traveling, travel means वो travel कर रहा है, on duty from one end of its beat to other end is called a trip, ठीक है। और अगर वो सेक्शन एक एंड से मीन्स नागपुर से दूसरे एंड तक अम्बाला तक मूव करेगा तो हम उसको बोलेंगे कि ये इसकी क्या है, ट्रिप है, ठीक है। और अगर वो सेक्शन हेडक्वार्टर से बाहर जाएगा, मीन्स हेडक्वार्टर से बाहर जाएगा, उसको बोला जाएगा आउट ट्रिप।
और अगर वो हेडक्वार्टर की तरफ आएगा वो सेक्शन, ये ट्रेन का डिब्बा, उसको बोलेंगे इन ट्रिप। ठीक है, आई होप आपको डेफिनेशन नंबर 22 अभी समझ लगी होगी। उसके बाद हम बात करेंगे डेफिनेशन नंबर 23 की, जिसमें हम पढ़ेंगे कि station and sorting articles. Okay, अभी आ, ये लेटर बॉक्स मान लीजिए कि POSTOFFICE के बाहर लगा है और हमने इसमें से सारे लेटर्स निकाल लिए और उसको हम ऑफिस में ले आए। ठीक है, ऑफिस का नाम है, मान लो POSTOFFICE का नाम है जलंधर। हम उस लेटर्स की सॉर्टिंग करेंगे, जो तो जलंधर के आर्टिकल होंगे उसको तो इस ऑफिस में ही रख लेंगे और जो बाहर वाले होंगे उनको आगे भेज दिया जाएगा। ठीक है, अभी जो आर्टिकल्स जलंधर के होंगे उनको बोल देंगे स्टेशन आर्टिकल। ठीक है, जो उसी ऑफिस में रहेंगे उनको आगे फॉरवर्ड नहीं किया जाएगा, उनको दूसरे दिन या सेम दिन पोस्टमैन को दे दिया जाएगा और पोस्टमैन उनको डिलीवर कर देगा। अभी जो दूसरे ऑफिसर्स के हैं उनको क्या बोलेंगे, सॉर्टेड आर्टिकल, उनको सॉर्ट कर कर आगे भेज दिया जाएगा और आरएमएस के थ्रू वो अपने डेस्टिनेशन पर पहुँच जाएँगे। ठीक है, समझ आई बात में? आई होप आपको समझ लग ही गया होगा, वैसे तो सिंपल है। लिखा कि station article are article intended for delivery from the post office to which they are sent. Means अगर अ, जैसे मैं जलंधर के POSTOFFICE में गया, मैंने वहाँ पर लेटर पकड़ाए, ठीक है, जो से लेटर जलंधर के ही होंगे वो स्टेशन आर्टिकल होंगे। अभी उसके अलावा मैंने दिल्ली के भी पकड़ाए हैं तो वो सॉर्टेड आर्टिकल होंगे, वो दिल्ली भेजे जाएँगे। ठीक है, उसके बाद लिखा है कि but unpaid and insufficiently paid article of letter mail intended for delivery from sub office and branch office are when sent to head office or sub office treated as a station article for the head office and sub office as the case may be. ठीक है, इसको भी समझते हैं।
अभी जैसे हम GDS लोग ब्रांच ऑफिस में बैठते हैं, अभी ब्रांच ऑफिस पर कोई पाँच लेटर आ गए, मान लो ऐसे लेटर आ गए, पाँच छोड़ो दो ज़्यादा नहीं रखते हैं, दो आ गए। अभी इस पर कोई टिकट नहीं लगी है, ये दोनों क्या है, अनपेड आर्टिकल है, ठीक है। तो इसके बाद इनको हम, इसको बीओ क्या करेगा, इन लेटर को एसओ भेजेगा, यही लेटर फिर एसओ चले जाएँगे। एसओ क्या करेगा, इनको हेड ऑफिस भेजेगा, यही लेटर हेड ऑफिस चले जाएँगे। हेड ऑफिस पर जहाँ पर वो जो होती है ना, एक स्टैंप लगती है और पोस्ट मास्टर के इनिशियल लगते हैं कि इतने जो रुपए हैं, पाँच दस जो भी इसकी पोस्टेज होगी, वो एड्रेसी से रिकवर किए जाएँ, ठीक है। उसके बाद, ठीक है, उसके बाद ये जो आर्टिकल है, ये हेड ऑफिस में जो पोस्ट मास्टर जी के सिग्नेचर के लिए आए थे, वो उनके लिए स्टेशन आर्टिकल की तरह ट्रीट किए जाएँगे। और जब वो वापस सब ऑफिस में आएँगे तो वो भी एज ए स्टेशन आर्टिकल उनको ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। तो ये बताया गया है। अभी हम अगर पढ़ेंगे, अगर आपको समझ आएगा कि unpaid and insufficiently paid article of letter mail intended for delivery from sub office and branch office are when sent to head office or sub office treated as a station article for the head office or the sub office as case may be। ठीक है। तो जी, तो ये जब जहाँ पर वापस आएँगे, अगर वो इस सब ऑफिस से डिलीवर होने हैं या इस ब्रांच ऑफिस से डिलीवर होने हैं या इस हेड ऑफिस से ही डिलीवर होने हैं जहाँ पर उसका डिलीवर एड्रेस इन तीनों ऑफिस में से एक है, तो इस केस में ये जो आर्टिकल्स हैं इसको as a station articles treat किया जाएगा, ठीक है। अभी sorting articles are articles that are to be sorted by the post office और mail office to which they are sent and forwarded thence to office of a final destination or other sorting office. अभी सॉर्टिंग आर्टिकल्स कौन होते हैं जिनको POSTOFFICE के द्वारा या मेल ऑफिसर्स के द्वारा पहले सॉर्ट किया जाता है और फिर उसको आगे भेज दिया जाता है, या तो डेस्टिनेशन POSTOFFICE पर भेज दिया जाता है या आगे किसी सॉर्टिंग ऑफिस में भेज दिया जाता है, वहाँ से सॉर्ट होकर फिर फाइनली अपने डेस्टिनेशन POSTOFFICE पर पहुँच जाते हैं, ठीक है।
तो अभी सिंपल लैंग्वेज में स्टेशन आर्टिकल वो होते हैं जहाँ पर उनको पोस्ट किया जाता है, वहाँ वहाँ से ही उनकी डिलीवरी अगर होनी हो तो उनको स्टेशन आर्टिकल बोलेंगे। अगर उनकी जो डिलीवरी लोकेशन है पोस्टिंग POSTOFFICE से अलग है तो उनको हम सॉर्टिंग आर्टिकल्स बोलेंगे, ठीक है। अभी डेफिनेशन नंबर 24, लेबल्ड बंडल, ठीक है। Labelled bundle is a collection of faced unregistered article of letter mail securely tied with a check slip at a top, ठीक है। तो लेबल्ड बंडल क्या होता है, जैसे मान लीजिए 10 आर्टिकल है मेरे पास, ऐसे इसको ऐसे बांध दिया जाएगा धागे से या सेबे से, ठीक है, या रस्सी से जो प्लास्टिक की होती है इसको बांध दिया जाएगा, उसका एक बंडल बना दिया जाएगा और बंडल बनाकर उसके ऊपर एक एक पेपर पेपर की स्लिप लगा दी जाएगी, उसको हम चेक स्लिप बोलते हैं एट ए टॉप, ठीक है। तो उसको हम बोलेंगे लेबल्ड बंडल। सिंपल जो आर्टिकल्स हैं उनको धागे से बांध कर उस पर अगर चिप लगाते हैं तो उसको हम लेबल्ड बंडल बोलते हैं और फिर उस सभी बंडल को एक ही आर्टिकल ट्रीट किया जाएगा, ठीक है। It is treated in sorting as a single article and is opened by office of office or a section to which it is address. Normally labelled bundle में ऐसा होता है कि मान लीजिए एक पिन कोड है 14 ये वाला, ठीक है। अभी इनके 20 आर्टिकल साथ में किसी ने भेजने हैं तो वो पर्सन क्या कर सकता है, इसे 20 आर्टिकल का बंडल जो है उसको धागे से बांध कर, ठीक है, उस पर चेक स्लिप लगा सकता है जिसमें पिन कोड ये लिखा हो। तो हम क्या करेंगे, इसको जब सॉर्टिंग करेंगे तो हमने तो हमको ये तो पता लग ही जाता है कि ये सेम पिन कोड है, तो इसलिए हम इसको as a single article treat करते हैं, ठीक है, सॉर्टिंग में। और इसको खोला कहाँ पर जाता है, जब ये उस स्टेशन पर POSTOFFICE में डेस्टिनेशन वाले में जहाँ पर इसको जाना होता है वहाँ पर पहुँच जाता है तो इसको खोला जाता है। और खोलने के बाद एड्रेसी के नाम से जो पोस्टमैन है उसको उठाकर उसकी डेस्टिनेशन में डिलीवरी कर देता है, ठीक है। अभी लिखा है labelled bundle are of two classes, station bundle जैसे हम पहले पढ़ चुके हैं, स्टेशन जैसे आर्टिकल होते हैं, अगर उनके बंडल बने हो तो उनको स्टेशन बंडल बोलेंगे, और सॉर्टिंग बंडल। फिर भी हम पढ़ लेते हैं, the station bundle contain station unregistered article, जिसमें स्टेशन अनरजिस्टर्ड आर्टिकल हो, चाहे वो पेड हो चाहे वो पूरी तरह पेड आर्टिकल हो, चाहे वो पेड हो आर्टिकल हो और जहाँ अनपेड आर्टिकल, मीन्स बंडल किसी तरह के भी हो, चाहे उसमें आर्टिकल्स पेड हो या फिर अनपेड हो, कोई भी आर्टिकल हो, अगर उसमें स्टेशन के आर्टिकल है तो उसको हम बोलेंगे स्टेशन बंडल। ठीक है, इस लाइन को फिर से पढ़ लेते हैं। ठीक है, अभी इसको ये बोला कि स्टेशन बंडल जो है वो जहाँ तो सिर्फ पेड आर्टिकल्स का होगा जिसमें जो पोस्टेज है वो फुली प्रीपेड होगी, जहाँ तो जो पूरा अनपेड आर्टिकल्स का होगा। ठीक है, अगर बंडल बनाना है ऐसा नहीं होगा कि उसमें आधे जो आर्टिकल्स है वो पेड है और जो आधे आर्टिकल्स है अनपेड है। हमें बंडल इस तरह से बनाना है कि जहाँ तो वो सारे ही पेड आर्टिकल्स उस बंडल में हों या फिर सारे ही आर्टिकल उसमें अनपेड हो। ठीक है, उसके बाद station bundle are prepare ordinary when the number of article either paid or unpaid for any office exceed 14। अगर आर्टिकल्स की गिनती 14 से बढ़ जाती है तो नॉर्मली उन आर्टिकल्स का जो स्टेशन बंडल है वो बना दिया जाता है। उसके बाद है sorting bundle. Sorting bundle contain both paid and unpaid registered article which are not included in the station bundle. इसमें पेड आर्टिकल भी हो सकते हैं, अनपेड भी हो सकते हैं, लेकिन वो अनरजिस्टर्ड होने चाहिए। Sorting bundle may be of two kind. अभी सॉर्टिंग बंडल जो है ये दो तरह के हो सकते हैं। एक तो होते हैं एक्सप्रेस बंडल, जिसको जब भी वो प्राप्त होते हैं उसी समय ही इमीडिएटली ही सॉर्ट करना होता है मेल ऑफिसर्स के द्वारा या फिर पोस्ट ऑफिसर्स के द्वारा, मीन्स उसकी सॉर्टिंग में हम डिले नहीं करेंगे। ठीक है, और दूसरा होता है deferred bundle. Deferred bundle contains article which can be disposed of later. Disposed of later means express को जैसे उसी समय ही सॉर्ट करना होता है, डेफर्ड बंडल के केस में ये ज़रूरी नहीं होता कि उस बंडल के आर्टिकल्स को उसी समय सॉर्ट किया जाए, इसको बाद में भी सॉर्ट किया जा सकता है।
और when sorting bundle prepare for a state, अभी जो जहाँ पर स्टेट यूज़ किया गया है, जो कंट्री के लिए यूज़ किया गया है, इसको आप इंडिया के जैसे स्टेट्स हैं वो मत गिन लेना, ये एक कंट्री को भी स्टेट बोलते हैं, ठीक है। अगर आप कॉन्स्टिट्यूशन भी पढ़ेंगे उसमें कंट्री को स्टेट बोला जाता है। A clearly defined track of country और अ फॉरेन कंट्री, ठीक है। अगर कोई बंडल ऐसा है जो किसी कंट्री के लिए हमने प्रिपेयर किया है तो उसको हम बोलेंगे टेरिटोरियल बंडल। क्या बोलेंगे? टेरिटोरियल बंडल। अगर हमने कोई बंडल किसी कंट्री के लिए प्रिपेयर किया है, मीन्स वो उस कंट्री में उस वो जो आर्टिकल होंगे उस बंडल के उस कंट्री में जाएँगे सारे के सारे, तो उस बंडल को हम बोलेंगे टेरिटोरियल बंडल। टेरिटोरियल बंडल में जो आर्टिकल्स की गिनती है वो 25 से कम नहीं होनी चाहिए, 25 या उससे ज़्यादा ही होनी चाहिए, ठीक है। और labelled bundles are not due, इसका मतलब कि इनको बनाना ज़रूरी नहीं है, आप फॉर कन्वीनियंस इसको बना सकते हैं, लेकिन इनको बनाना कभी भी ज़रूरी नहीं है। आप लूज़ जो आर्टिकल्स हैं बिना बंडल बनाए उनको भी आगे सॉर्ट कर कर भेज सकते हैं, ठीक है। आगे प्री सॉर्टेड बंडल, तो कई बार कस्टमर खुद से ही क्या करता है कि जो बंडल्स हैं ना उनको सॉर्ट कर कर लेकर आता है, जहाँ वो POSTOFFICE जहाँ पर वो पोस्ट किए होते हैं आर्टिकल उनको खुद से ही सॉर्ट कर देता है, तो उनको हम बोल देते हैं प्री सॉर्टेड बंडल। तो these are received from customer as well as from the post office. अगर कस्टमर या POSTOFFICE उसको पहले से ही सॉर्ट कर देगा तो हम क्या बोलेंगे, जी प्री सॉर्टेड बंडल है। They should not be open, उनको ओपन नहीं किया जाएगा अगर तो वो स्टेशन बंडल है तो, क्योंकि स्टेशन बंडल तो जब डिलीवरी का टाइम होगा तो उसको ओपन कर लिया जाएगा, अदरवाइज तो वो प्री सॉर्टेड ही है, ठीक है ना। And can be opened and sorted only if they are sorting bundle. और उसको अगर ओपन करने की ज़रूरत पड़ी तो वो सॉर्टिंग बंडल के केस में ही पड़ेगी, क्योंकि स्टेशन के बंडल के केस में जब उसकी डिलीवरी होनी होती है तो उसको ओपन कर लिया जाएगा, ठीक है। तो आज की वीडियो में दोस्तों हम इतना ही रखेंगे, आप इतना अच्छी तरह से पढ़ लेना, अगर कोई डाउट है तो आप पूछ लेना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना दोस्तों। अभी के लिए जय हिंद, जय भारत, जय जवान, जय किसान।